शहर की खराब सड़कों के विरोध में कॉंग्रेस ने अपनाया नया तरीका जिन सड़कों में हैं गड़े ही गड़े वहां पहुँचकर लगाई चौपाल लोगों को बताया भाजपा सरकार में सड़कों का हाल शहर के गड़ चौर आहे से लेकर पुलिस लाइन चौक तक जाने वाले मार्ग में इन दिनों कई जगे गड़े हैं जिससे इस सड़क से गुजरने वाले लोगों को काफी परेशानी होती है बारिश होने पर इन गड़ों में काफी पानी भर जाता है जिससे काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इन खराब सडकों के विरोध का कॉंग्रेसी पार्टी ने नया तरीका अपनाया है और इस खराब सडक पर चौपाल लगाई इस दोरान शहर अध्यक्ष गुर्मीट सिंग मंगू सहीत कारिकरता मौजूद रहे और यहां से गुजरने वाले लोगों को भाजपा शरकार में सडकों का हाल बताया इस दोरान कॉंग्रेस शहर अध्यक्ष ने कहा कि अगर सडकों की हालत नहीं सुधारी गई तो मंत्री सांसद और महापौर के घर के सामने इसी तरह सडकों में चौपा लगाई जाएगी इन सडकों के सुधार के लिए प्रशाशन को एक हपते का समय दिया गया है सब्सक्राइब के लिए और लगातार 14 वर्सों से विकास की गंगा बहाने वाले विकास पुरूस पी ये रोड दिखाई नहीं दी और तो हम सारे वाडवातियों ने और नहिरुबस्ती के हमारे सब सातियों ने यह निर्ने लिया कि आज यहाँ पे रोड पे हम लोग बैठके गड़ों पे विकास की चाय चर्चा करेंगे अज हम तब लोगोंने मौले वालों के साथ चाय पे चर्चा की कि मंत्री जी यहां से रोज निकलते हैं और उसके लोग निकलते हैं लेकिन उनको यह रोड दिखाई नहीं देती है आए दिन वो रोज भूमी पूजन की कर रहे हैं वाडो में जाके उसके बाद भी सहर के अंदर नालिया पटी हुई है रोडे नहीं है वो कहां विकास कर रह हैं कि मिकास के नाम पे व्रष्टा चार कर रहे हैं यह मंत्री जी और उनके जो प्रस्लिदी है वही समझ सकते हैं आम जन्माना स्रीवा साहर का महानगर के नाम पे जो उसे जुड़ बोला गया जो उसे धोका दिया गया उसमें परसान है